I am Optimus Prime, and I am here to protect this prestigious gallery. I send this message to all the visitors to come and explore the exciting.
तो gareeb scientist में सबका स्वागत है। आपने देखा होगा ये एक बहुत बड़ा Optimus Prime, I think Optimus Prime ये बहुत बड़ा ऑप्टिमस प्राइम है इस एरिया में। इस जहां मैं हूँ वो है robotics gallery, Gujarat science city की, अहमदाबाद में हम लोग, मैं और PowerTrain आए थे। आपको पता होगा अगर आपने मेरे एक्वेरियम व्लॉग देखा है तो। यहाँ मैं डेस्परेटली ट्राई कर रहा हूँ थंबनेल लेने को। इंटरेस्टिंग, बहुत इंटरेस्टिंग प्लेस है ये, मेरा फेवरेट चीज़ था ये जो बिल्डिंग है science सिटी में। तो देखते हैं अंदर क्या है। अंदर जाते ही हमें कुछ रोबोट, कियोस्क रोबोट मिले। मेरे को ये टाइप ऑफ रोबोट बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे नहीं पता, ये डेस्परेट लगते हैं मेरे को बहुत। थोड़ा आगे बढ़ती एक बहुत इंटरेस्टिंग सेक्शन में आए हम लोग, जो है हिस्ट्री ऑफ रोबोटिक्स। अब यहाँ बहुत इंटरेस्टिंग robots है। सबसे पहले तो ये लियोनार्डो रोबोट, ये तो मतलब nineteen sorry fourteen ninety five late fifteen hundred में से है। ये लियोनार्डो डी विंसी ने स्केच किया था अपने बुक में, कहा जाता है कि उसने कंस्ट्रक्ट भी किया होगा। फिर लोगों ने उसके बुक से लेके ये एक्चुअल कंस्ट्रक्शन किया तो देखा तो उसके पाव वगैरह हिलते हैं, हेलमेट वगैरह ओपन क्लोज होता है, बेंड वगैरह हो सकता है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग रोबोट। उसके साइड में एक बहुत बहुत इंटरेस्टिंग रोबोट था जो है Clockwork robot. अभी देखो ये जो है रोबोट छोटा सा है, ये स्पेन के किंग ने तभी ऑर्डर किया था कि उसे एक सेंट दिदाकस की तरह एक रोबोट बना के चाहिए जो थम्पिंग वगैरह कर सकते हैं, चेस्ट का मुंह वगैरह हिला सकते हैं। तो ये जो जोनेलो टूरियानो जो है उसने ये रोबोट बनाया था और ये आज भी जिस म्यूजियम में उसमें वो काम करता है, मतलब पूरा मैकेनिकल रोबोट है ये, बहुत इंटरेस्टिंग। उसके साइड में ही Karakuri पपेट्स थे। Karakuri पपेट्स जापानीज पपेट्स है जो लेट एटीन सेंचुरी से है। ये मोस्टली एंटरटेनमेंट के लिए मेंट थे। ये जो है ढोल वगैरह बजाते हैं। अगर यूट्यूब पे आप सर्च करो तो आपको कुछ मिलेंगे जो एरो वगैरह शूट करते हैं, एरो निकालते हैं, शूट करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है। Karakuri का मतलब ही है मैकेनिज्म, तो आप यूट्यूब पे जरूर सर्च करो ये सब। उसके साइड में आप देख सकते हो ट्रम्पेट वाला रोबोट है, ऑटोमेटन। ऑटोमेटन करके आप सर्च करो यूट्यूब पे, बहुत सारे ऑटोमेटन स्टाइल robots मिलेंगे आपको, जैसे कुछ पियानो वगैरह बजाते हैं, एंटायरली मैकेनिकल, वो भी बहुत कूल। और ऑफकोर्स आप देख सकते हो और भी robots के साइड में जो ज्यादा क्लोज है हमारे जनरेशन से, जो हम जिससे हम रिलेट कर सकते हैं, रोबोट आर्म के साथ या या कोई रोवर वगैरह वैसे। या स्टार वॉर्स के भी robots थे। अब देखो मैं तो स्टार ट्रेक फैन हूँ तो मैं इन पे कमेंट नहीं करूंगा, मैं science फिक्शन मूवीज नहीं देखता, तो अगर कोई स्टार ट्रेक फैन है तो welcome salute दे देना कमेंट सेक्शन में। उसके बाद हमें दिखे मिनियन robots जो एआई बेस्ड थे और वो फुटबॉल खेलने वाले थे एक दूसरे के साथ, पर पता नहीं हम सब की तरह वो भी अपने जीवन में लॉस्ट लग रहे थे। उसके बाद आया I think ये बहुत कूल डेमो था। यहाँ दो robots थे और ये रोबोट फाइट करने वाले थे और एकदम कूल था, मतलब दोनों की एंट्री एकदम डब्ल्यू डब्ल्यू के सॉन्ग से, एक की एंट्री जॉन सीना के सॉन्ग से। मैं अब प्ले नहीं कर सकता क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक या क्लेम आ जाएगा। फिर फिर वो जो वो रोबोट राइट वाला जो है जॉन सीना बन के आया था, वो फिर शो ऑफ करने लगा, पुल अप्स वगैरह सब मार के, पुशअप्स वगैरह करके शो ऑफ करने लगा और फिर उनकी फाइट शुरू हुई। अब आप देख सकते हैं उनके ऊपर क्यू आर कोड है, ये मोस्टली उनका ऊपर एक कैमरा था पोजीशन आइडेंटिफाई करने कहाँ है कौन से जगह पे। फिर उनकी फाइट शुरू हुई और देखो ये हुआ।
अब ये बहुत फनी था राइट, और थोड़ा देख लो। एनीवेज उसके बाद हमें दिखा ये यूनिट्री का ए वन रोबोट। अब ये बेसिकली सस्ता बॉस्टन डायनामिक्स का स्पॉट है, बट मैं इसे रिस्पेक्ट करता हूँ इस फाउंडर का। ये जो चाइनीज कंपनी है, इस फाउंडर का एक एम था कि उसे वैसे robots ज़्यादा सस्ते करने ताकि नॉर्मल लोग भी खरीद सके, जो मैं सुन के अच्छा लगा। I wish ऐसे कुछ robots कोई इंडियन कंपनीज बनाते होते। मैंने कुछ इंडियन कंपनी से पूछा था पर वो डिफेंस के लिए बना रहे, हमारे हम नॉर्मल लोगों के लिए नहीं। उसके बाद हमने देखा कुछ दो robots जो पक खेल रहे थे एक दूसरे के साथ, ये robots थे, और अगर आप पचास रुपए कुछ देते तो आप किसी एक रोबोट के साथ खेलने में, हमने नहीं खेला। उसके बाद हमें एक इंडस्ट्रियल रोबोट काइंड ऑफ दिखा जो पी सी बी ले कर रहा था, पी सी बी के एलिमेंट्स वगैरह ले कर रहा था, जो काफी कूल था। उसके बाद हमें दिखा एक सर्जिकल रोबोट, जो देखते देखते मेरे को माइकल रीव्स की सर्जिकल रोबोट की याद आ गई। अगर आपने देखा है तो आपको पता होगा।
Laparoscopic appendectomy. So if we just make a small incision above more accurate control than a lot of surgical systems.
ये प्लेस ना बहुत बड़ा है, मतलब शायद कुछ तीन फ्लोर है और मतलब बहुत स्पेशियस बिल्डिंग है। एक फ्लोर के एंड में ये कनाडा जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जो रोबोटिक आर्म है उसका एक रेप्लिका टाइप बनाया था उन्होंने, स्केल मॉडल, और उसके आर्म के एंड में एक रोबोट काइंड ऑफ था जिसने इसरो की शर्ट पहनी थी, जो बहुत कूल था। तो ये ऐसे ही डेमो था एक कूल सा। बच्चों का मजा यार, इमेजिन आप छोटे बच्चे होते हैं और ऐसे कुछ प्लेस में आते हैं, आप तो पूरा का पूरा इंस्पायर हो जाते हैं, आपका करियर चेंज होता है, आपकी सोच चेंज होती है। ऐसे प्लेसेस होने चाहिए पूरे देश में। और भी फिर एक और सेक्शन में आए हम लोग जहाँ पे चंद्रयान टू का जो प्रज्ञान रोवर है उसका एक रेप्लिका था। काश मैं इसे उठा के लेके जाके अपने बेडरूम में रख सकता है, बहुत अच्छा था। I mean detail नहीं था पर अच्छा था। उसके बाद एक और रोवर, ये बहुत दुखी वाला रोवर है, इसका नाम है एक छोटी सी आशा ई सी है, जो टीम इंडस का रोवर था। ये इंडियन कंपनी थी जो चांद पे जाने वाली थी बहुत पहले दो हज़ार अठारह में, वो एक्सप्राइज में पार्टिसिपेंट थी। फिर एक्सप्राइज कैंसिल हुआ क्योंकि कोई भी पार्टिसिपेंट्स नहीं रहता, फिर ड्रामा हुआ और फिर सडनली गायब। टीम इंडस है वो कुछ और काम कर रहे हैं, पता नहीं, कोई क्लैरिटी नहीं है, कुछ शेयर नहीं करते। फिर एक कैमरा मतलब वाला सैटेलाइट का एक छोटा सा मॉडल था क्यूब सेट का। और लास्ट में एक रोबोटिक ऑर्केस्ट्रा, मुझे नहीं पता ये मैं प्ले कर सकता हूँ कि नहीं क्योंकि कॉपीराइट क्लेम, अगर आपको ये पार्ट म्यूटेड दिखता है तो मतलब कॉपीराइट क्लेम आया था।
तो बस यही था, बहुत इंटरेस्टिंग प्लेस थी। I hope आपको एक छोटा सा व्लॉग पसंद आया। और भी चीज़ें थे, सब नहीं दिखाए, आपको कभी विजिट करने मिला तो कर लेना। PowerTrain भाई का भी एक व्लॉग है, वो आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हो सके तो बाय मी अ कॉफी पे मेंबर बन जाओ या ज्वाइन बटन दबा के मेंबर बन जाओ। ज्ञान की गरीब सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Kartikeya Deval, Woodley Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Sumit Randale, Himanshu Shankar, Siddharth Krishnan, Sachin Yadav, Kushbi Mehta, Akash Patil, anonymous, Tanmay Deshpande, Vikram Verma, Abhishek Srivastava, Nishant Kumar, Prince Bansal, Pritam, Rajat Deshpande, Vishal Barot, Tarun Mahajan, Shashank Kothari, Shriharsha Mahapatra, Pallav Ranade, Gautam Sai Surya, Mohammad Shahjan.